तो दोस्तों, आज अक्टूबर की एक तारीख है और आप देख रहे हैं ये बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट, जिसे सदाबहार या विंका का प्लांट कहते हैं। विंका एक परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट है और विंका की दो वैरायटी आती है, एक Hybrid और देसी वैरायटी। ये जो आप रंग बिरंगे प्लांट देख रहे हैं, ये इसकी Hybrid वैरायटी है। Hybrid वैरायटी कई रंगों में आती है और बहुत ही खूबसूरत फ्लावर इस पर लगते हैं। इस तरह से प्लांट को आपको बुशी बनाना है या फिर ढेरों फूल लेने हैं तो इसके लिए आप मेरा पूरा वीडियो देखें। यह समर का एक बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट है, लेकिन यह आपके गार्डन में अभी नवंबर दिसंबर तक फ्लावरिंग करता रहेगा। विंका को ओवर वाटरिंग और बरसात के पानी से बचाना होता है। अगर इस पर बरसात का पानी ज़्यादा पड़े तो ब्रांच इसकी ड्राई होने लगती हैं, तो इसको बरसात में आपको केयर करनी होती है। अब बात करते हैं प्लांट पर बहुत सारे फूल लेने के लिए। ये देखिए, ये मैंने प्लांट को एक शेप देने का प्रयास किया है और प्लांट धीरे-धीरे बुशी होता चला जा रहा है। तो प्लांट को बुशी बनाने के लिए और बहुत सारे फ्लावर लेने के लिए ये देखिए, इस तरह से जो बड आई हुई है, जो कली आई है, उसको आप पिंच करके निकाल दें। शुरुआत में ही जब फ्लावरिंग होना शुरू हो जाती है तभी ये काम आपको अपने प्लांट पर करना है। एक दो नहीं, जितने भी कलियां आई हैं सभी को आप फूल बनने से पहले ही पिंच करके ब्रांच से हटा दें। इस पिंचिंग का रिजल्ट अभी आपको आगे वीडियो में देखने को मिलेगा। ऐसा करने से ब्रांच अपने साइड से नई नई ग्रोथ करता रहता है और पूरा गोलाई में एक शेप लेता चला जाता है। तो ये काम अपने आप सभी प्लांट पर कर लें। बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग वाला यह प्लांट आपके गार्डन में फूलों से रंग भर देता है। फर्टिलाइज़र की बात कर लें तो मैं अपने प्लांट को कोई ख़ास फर्टिलाइज़र नहीं देता हूँ। केवल महीने में एक दो बार इसे वर्मी कंपोस्ट सॉइल में मिला देता हूँ। दूसरा काम आपको करना है कि जब आपका प्लांट पिंचिंग करने के बाद बुशी हो रहा है तो आप ब्रांच को सॉइल में एक लकड़ी दबा करके उसको बांध दें। ऐसा करने से आपकी ब्रांच टूटेगी नहीं और प्लांट आपका स्टेबल रहेगा। तो दोस्तों, जिस प्लांट पर मैं लगातार पिंचिंग कर रहा था तो उसका रिजल्ट ये रहा।
ये देखिए, इस पे ढेरों फूल आ गए हैं और अभी इस पर और भी फूल कलियां बनेंगी। तो देखिए, बहुत खूबसूरत यह प्लांट अब फूलों से पूरे गमले को भर दिया है। तो इस तरह से आप सदाबहार की थोड़ी सी केयर से ढेरों फूल ले सकते हैं। अब जब प्लांट नर्सरी से आप लेकर आते हैं तो उसके लिए सॉइल की बात करें तो सॉइल में आप 50% गार्डन सॉइल लें, 25% वर्मी कंपोस्ट और 25% सैंड मिलाकर सॉइल तैयार कर लें। ये देखिए, प्लांट साइड से भी कितना खूबसूरत लग रहा है। तो इस तरह से आप प्लांट को अपने तैयार कर सकते हैं। ये फ्लावरिंग इस समय अक्टूबर की है और प्लांट की सबसे अच्छी बात है कि इसकी cutting बहुत आसानी से ग्रो हो जाती है। मैंने इसकी cutting का वीडियो पहले भी आपके साथ शेयर किया है, तो वहाँ से आप इसकी जानकारी ले सकते हैं। cutting के अलावा इस प्लांट पर सीड भी इसके बनते हैं, जिन्हें आप कलेक्ट करके नेक्स्ट सीजन आसानी से ग्रो कर सकते हैं। तो बहुत खूबसूरत यह प्लांट अपनी नई नई ग्रोथ करता रहता है। वाटरिंग इस प्लांट को बहुत अधिक नहीं करनी है। जब आपको लगे सॉइल 1-2 इंच सूख गई है तब जाके आप इस पर वाटरिंग करें। फर्टिलाइज़र मैंने पहले ही बताया कि मैं वर्मी कंपोस्ट ही देता हूँ, लेकिन अगर आपका प्लांट फ्लावरिंग नहीं दे रहा है तो आप एन पी के उन्नीस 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 इस प्लांट को दें और आप काव डंग कंपोस्ट का लिक्विड फर्टिलाइज़र तैयार करके सॉइल में ज़रूर दें। तो दोस्तों, उम्मीद है आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर करें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी नए पौधे के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।